ओम सभी राज्योक का अभ्यास करते हुवे परमानंद का अनुभव करते हैं लेकिन ये परमानंद उन्हें सर्वाधिक प्राप्त होता है जिनका मन और बुद्धी एकाग्र हो जाते हैं एकाग्रता इस अंशार में पहले से ही एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट रहा है कोई मनुस्य हैज एकाग्र हो पाता है कोई बिलकुल नहीं हो पाता है लेकिन एकाग्र होने के लिए जहां और बहुत सारी बाते आवश्यक हैं महीं इस्वरिये नसा भी इसमें एहम भूमी का निवाता है हमें अपने चित को इस्वरिये खुमारी से भरबूर करना होगा ब्रह्मा बाबा जैसे सदा इस नसे में रहते थे मैं गौडली स्टुडेंट हूँ बहुत बड़ा नसा था उनको ये बविस्वे मुझे नाराण बनना है विस्व महराजन बनना है इस इस्वरिये नसे ने उनको सच्मुच बेफिक्र बाच्सा बना दिया था इस्वरिये प्यार में मगन कर दिया था एकागरता में परफेक्ट कर दिया था हम भी इस्वरिये नसे में रहें कौन पढ़ाने आया है हमें किसने आकर हमें सत ग्यान दिया है सबेरे सबेरे सवयम भगवान परमशिक्षक बनकर हमें पढ़ाने आता है तो सवयम भगवान पढ़ाते हैं और हम गौडली स्टुडेंट हैं यह नशा जितना अधिक से अधिक हमें रहेगा पढ़ाई पर उतना ही हमारा अटेंशन रहेगा उतना ही हमें इस इसवरी ये ज्ञान के अनमौल रतनों की वेल्यू भी होगी नहीं तो कईयों को ये ज्ञान बिलकुल साधारन लगता है वही तो आत्मा की बात है लेकिन आत्म ज्ञान तो अतिगुये है ये अनुभव होने लगेगा हमें अपने भविश्च का नसा भी बाबा की तरह ही रखना है हम ये नहीं कहेंगे के हमें पता नहीं है हमें पता है हम भी महाम देवता बनने वाले हैं अपने देव स्वरूप को जितना ज़ाद हम इस परती में लाएंगे हमारे अंदर देवत उतना ही आता जाएगा, देवत तो निखरता जाएगा, हमें ये नसा चड़ा रहे, कि ये देह छोड़ कर, मैं भी बहुत बहुत दिव्यता से भरभूर, पवितरता से संपन, देवता बनूगा, अपना देव सुरुप बार बार याद आता रहे, जैसे क हमारे सामने खड़ा है, बहुत सुंदरन भोंगे, और भी बहुत सारे नसे, हमें अपने अंदर रखने है, कोन मुझे साथ दे रहा है, कोन मेरी जीवन नईया का खिवया बना है, किसने मुझे काहा है बच्चे, सारे बोज मुझे दे दो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, किसन हमें कहा है बच्चे तुम चिंता न करो मैं जो हूँ मैं जो बैठा हूँ तुम बेलकुल बेफिकर बादसा बन जाओ तो हम इस वरी एक खुमारी में चलें इस वरी एक खुमारी में रहें बोले भी तो हमारे बोल से हमारा इस वरी ए नसा परतक्ष जलकता हो लेकिन ध्यान ये नसा बहुत सुक्स्म है, ये बोलने का नहीं है, हम बार बार दूसरों को बोलेंगे, हमें भगवान मिला है, हमें भगवान पढ़ाता है, तो लोग सायद उतना इस बात को सुईकार न कर पाएं, लेकिन हम सुक्स्म रूप से जितना इस नसे में रहेंगे, उतना हमारे च जो दो हमने कहे, मैं गौडली स्टुडेंट हूं, स्वयम भगवान ने हमें सत्य ज्ञान दिया है, बहुत बड़ी संपूर्टा की डिगरी हमें मिलने जा रही है, जो डिगरी वास्तो में बहुत बड़ी होगी, संसार में किसी को भी ये डिगरी प्राप्त नहीं है, दूसरा, मुझे भविस में एक महान देवता बनना है, इसको याद रखेंगे और इसके साथ साथ प्रेक्टिस करेंगे फरिष्टा सो देवता बनने की, बस ये अभ्यास करें, मुझे फरिष्टा बनकर घर जाना है, और देवता बनकर वापिस आ जाना है, कितनी सुन्दर ब देवता बन जाएं, भरपूर देवता, संपन देवता, ये अभ्यास हमें बहुत लाइट करेगा, हमारी समस्याओं को हल करेगा, हर घंटे में एक बार, एक मिनट के लिए अपने फरिष्टे स्वरूप और देवता स्वरूप को सामने रखेंगे, उसका अभ्यास करेंगे, और सारा दिन डबल लाइट होकर दिन चरिया को भी अतीत करेंगे, ओम सामने,